नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल इंग्लिश डोज अभी में और मैं हूं अभिनव श्रीवास्तव। तो मित्रों, शुरुआत करते हैं आज के दिन की इस बड़ी खबर के साथ और ये खबर आज की जुड़ी हुई है cbse एग्जामिनेशन से। दोस्तों, आपको बता दें कि ये लेटर एक पहले इशू किया गया था cbse की तरफ से, जिसमें ये बात कही गई थी कि रिजल्ट जारी होने के पश्चात जिन भी छात्रों को ये कोई भी शंका रहेगी अपने एग्जामिनेशन रिजल्ट से लेकर के, तो वो क्या कर सकते हैं, अपने एग्जाम को दोबारा दे सकते हैं। मतलब वो री एग्जाम जो होगा उसमें वो एग्जामिनेशन अटेम्प्ट कर सकते हैं और उसके बाद में वो जितने भी मार्क्स अचीव करेंगे उनका फाइनली वो रिजल्ट बन करके दोबारा जारी किया जाएगा। तो दोस्तों, इसी संबंध में आपको बता दें कि cbse की तरफ से कक्षा 10 और कक्षा 12 के लिए सुधारात्मक परीक्षा आपकी होने की तिथि जारी की जा चुकी है, जो कि 25 अगस्त से होनी है। तो दोस्तों, यहाँ महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के आप लोगों के बीच में आया हूं, जिसमें मैं आपको अभी बताऊंगा कि कब से आपके पंजीकरण मतलब रजिस्ट्रेशन, एग्जामिनेशन का रजिस्ट्रेशन आपका कब से स्टार्ट होगा, कब आपका परीक्षा जो फल है वो आप तक पहुंचेगा, मतलब कब आपका परीक्षा फल जारी किया जाएगा। तो सारी महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो के अंत तक मेरे साथ में बने रहिएगा। तो आइए दोस्तों, लेकर चलता हूं आपकी इस इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ आपको। तो दोस्तों, इससे पहले आपसे यही निवेदन करूंगा कि प्लीज वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करिएगा, ताकि जो भी आपके अन्य साथी हैं इस जानकारी से जरूर वो रूबरू हो पाएं और भविष्य में जो भी डिसीजन उनको लेना है वो लेने के बाद में वो अपना कार्य सफल कर पाएं। तो दोस्तों, आपको ये Telegram का लिंक भी दिख रहा होगा, तो आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो भी अन्य महत्वपूर्ण जानकारियां हैं इसके माध्यम से भी आप तक पहुंचा सकूं। तो आइए दोस्तों, ले चलता हूं इस न्यूज की तरफ और आपको बता दें कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने 10वीं और 12वीं के नतीजों से असंतोष के छात्रों के लिए सुधारात्मक परीक्षा 25 अगस्त से 15 दिसंबर के बीच होने की बात कही है। ये बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए है, इस बात को अच्छे से समझ लीजिएगा। ये डेट्स यहां पर आपके सामने आ चुकी हैं। अगर आपको बताएं कि बृहस्पतिवार को दोस्तों सुप्रीम कोर्ट में एक हलफनामा दिया गया था, जिसे जो अदालत है, आपका कोर्ट है, उसने स्वीकार भी किया है। और कोविड नाइन्टीन के कारण जो आपके इंटरनल यहाँ पर एग्जामिनेशन होती है, इंटरनल मार्किंग होती है, उसके आधार पर नतीजे जारी किए गए हैं। ये बात आप सभी जानते हैं। तो जो भी अभ्यर्थी इन नतीजों से संतुष्ट नहीं है, सेटिस्फाई नहीं है, उन्हीं के लिए इस एग्जामिनेशन को दोबारा कराया जा रहा है cbse की तरफ से। और जो भी अभ्यर्थी संतुष्ट नहीं है वो इस एग्जामिनेशन में अटेम्प्ट करके उसको अपने मार्क्स को अचीव कर सकते हैं। जो भी वो जैसा भी एग्जाम देंगे फाइनली उनका रिजल्ट दोबारा बन करके आएगा। अब आपको बता दें कि परीक्षा के लिए जो पंजीकरण मतलब रजिस्ट्रेशन की डेट है दोस्तों, तो आप साफ-साफ देख सकते हैं कि परीक्षा के लिए पंजीकरण 10 अगस्त से शुरू होगा। मतलब टेंथ ऑफ अगस्त से आपका एग्जामिनेशन का ये रजिस्ट्रेशन शुरुआत हो जाएगी। और आपको बता दें कि रिजल्ट की बात करें तो थर्टीथ ऑफ सितंबर, 30 सितंबर तक आपके यहां पर रिजल्ट जारी करने की बात कही जा रही है।
आपको ये बता दें कि सुबह इसकी सुनवाई शुरू होने पर जस्टिस ए एस खानविलकर और जस्टिस संजीव खन्ना जी ने ये जो cbse के हलफनामा था उसकी परीक्षा की तारीख न तय किए जाने को लेकर के कड़ी आपत्ति जताई थी और इसके बाद से ही दोपहर में लगभग दो बजे cbse ने आपके परीक्षा कार्यक्रम का ब्यौरा पेश किया, जिसे वहां की पीठ ने मंजूर कर दिया है। तो दोस्तों ये बड़ी अपडेट है आपके लिए कि मैं उन अभ्यर्थियों को ये बात बताना चाहूंगा कि जो भी अपने रिजल्ट से सेटिस्फाई नहीं है, जिन्हें लगता था कि वो ज्यादा से ज्यादा अंक अर्जित कर सकते हैं, फिर भी इंटरनल मार्किंग के बेसिस पर उन्हें कम अंक प्राप्त हुए हैं, तो उनके लिए बड़ी एक खबर है। वो चाहें तो अपने एग्जामिनेशन अपने विद्यालय में जाकर के आप अपने जो भी जिस भी आप स्कूल या कॉलेज में पढ़ते हैं, आप वहां जा कर के अपने यहाँ से मैनेजमेंट या अपने जो भी आपके ऑफिस वर्क देखते हैं, आप वहां पर जा कर के अपनी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और अपने इस आवेदन को पूरा कर सकते हैं जो कि 10 अगस्त से शुरू होने वाला है। दोस्तों अपने एग्जामिनेशन को आप एक बार फिर से दे सकते हैं और अपने जो भी मार्क्स हैं, आपको जो भी कमी लग रही है, आप उस कमी को दूर कर सकते हैं। तो ये बड़ा मौका है आप सभी के लिए। तो यही उम्मीद करता हूं कि आपको ये मेरी दी हुई जानकारी जरूर पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यदि आप इसे पसंद करते हैं तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करें, अपने अन्य साथियों तक पहुंचा दें। और यही निवेदन करूंगा, यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को टच करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि नेक्स्ट नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए। आप सभी का दिन शुभ हो। इसी तरह हमारे साथ।